वही पुरानी सब्जियाँ खा कर के बोर हो गए ना तो चलिए आज बना लेते हैं टमाटर से कुछ यूनिक सा, बहुत फटाफट से बन जाने वाला, एकदम टेस्टी सा। उसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा बिना स्किप करें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। Hello friend, Shanvi's kitchen world में आप सभी का स्वागत है। उसके लिए मैंने ले लिए हैं चार पाँच टमाटर। आप टमाटर अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। उसके बाद हमें इसको बीच से काट लेना है और ये ऊपर का जो भाग है उसे हम निकाल देंगे। इसी तरीके से मैं क्या करूँगी, सारे टमाटर को बीच से काट लूँगी। अब हमें क्या करना है, इनको थोड़ा सा भून लेना है तेल में। हमें इनको फ्राई नहीं करना, बस हल्का सा सेंक लेंगे। उसके लिए आप या तो पेन ले लीजिए या तो आप कढ़ाई ले लीजिए और बस इस तरह से उल्टा करके हम टमाटरों को रख देंगे ताकि ये अच्छे से नीचे से ऊपर से बढ़िया से सिक जाएंगे। सारे टमाटर को अच्छे से रख देना है और हमें थोड़ा सा तेल डालकर इनको भून लेना है। फ्रेंड्स, गर्मियों में कितनी भी अच्छी सब्ज़ी बना लीजिए, पता नहीं क्यों सब्ज़ी में टेस्ट ही नहीं आता है। तो बस मन करता है कुछ खट्टा सा अच्छा सा तीखा मिल जाए। तो आप ये टमाटर की रेसिपी ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा। तीखी सी खट्टी सी बहुत टेस्टी लगेगी और जिसको भूख नहीं है ना वो भी दो रोटियां ज़्यादा ही खा लेगा। बस इस तरह से हमें टमाटर रखना है। उसके ऊपर डाल देंगे हम थोड़ा थोड़ा ऑयल, जिससे कि हमारे टमाटर आराम से ऊपर से नीचे से बहुत अच्छे से सिक जाएंगे। और साथ ही में हम डाल देंगे इसमें थोड़ा सा नमक। नमक क्या रहता है, सब्ज़ी को गलाने में हेल्प करता है, तो नमक से हमारे टमाटर बहुत जल्दी से गल जाएंगे। आप चाहें तो इनको ढक करके आराम से पकाइए और थोड़ी थोड़ी देर में हम इसको बढ़िया से उलट पलट देंगे, जिससे कि हमारे टमाटर जो हैं ऊपर से और नीचे से दोनों तरफ से अच्छे से सिक जाएंगे। फ्रेंड्स, आप इसको बना करके देखिएगा और वीडियो अच्छी लगती है तो उसको लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। दो चार मिनट में ही हमारे टमाटर जो हैं बहुत अच्छे से गलने लगेंगे। मैंने इनको ढक दिया था, तो ढकने के बाद ये देखिए कितने अच्छे से सॉफ्ट होने लगे हैं। बस हमें इनको थोड़ा सा और पकाना है ताकि इनका जो छिलका है वो अलग हो जाए। तो मैं इस तरह से ढककर और थोड़ा थोड़ा दबा करके इनको पका लूँगी। अगर आप आग जला सकते हैं, पहले ऐसा होता था लोग आग जला लेते थे, तो हम उस पर भी टमाटर को सेक सकते हैं, बट अभी ये पॉसिबल नहीं हो पाता है, तो इसीलिए इनको हम तवे पर भून रहे हैं। आप चाहें तो इनको डायरेक्ट गैस पर भी भून सकते हैं, पर वो वाला टेस्ट इसमें नहीं आता है। तो ये देखिए हमारे टमाटर को मैं बस थोड़ी सी देर और पकाऊंगी, उसके बाद ये कितने अच्छे से दोनों तरफ से सिक गए हैं और अच्छे सॉफ्ट भी हो गए हैं। सॉफ्ट होने से ही होगा ये कि हम जब इनका छिलका निकालेंगे तो ये बहुत आसानी से निकल जाएगा। आप छिलका निकालने के लिए इसको थोड़ा सा ठंडा कर लीजिए, क्योंकि अभी टमाटर बहुत ज़्यादा गर्म है तो उससे हाथ भी जल सकता है। अभी ये बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, तो मैं एक एक करके सारे टमाटर का छिलका निकाल लूँगी। छिलके से ये होगा कि हमारी जो चटनी है, जो सब्ज़ी है, वो बहुत सॉफ्ट नहीं बन पाएगी। तो बस इस तरीके से मैं सारे छिलके निकाल लूँगी। अभी हमें क्या करना है, सारे छिलके निकालने के बाद इसको एक बाउल में ले लेंगे आप अच्छे से।
और उसे हमें मैश करना है। आप चाहे तो हाथ से मैश कर सकते हैं, मैशर से मैश कर सकते हैं, जैसे आपको हेल्पफुल रहे। मैं एक, मैंने एक मैशर ले लिया है क्योंकि मेरे टमाटर अभी गर्म हैं, तो इस तरह से मैं इनको अच्छे से मैश कर लूँगी। उसके बाद हमें इसमें डालना है नमक, लाल मिर्च, आप चाहें तो धनिया पाउडर, चाट मसाला, अमचूर मसाला, हरा धनिया कुछ भी डाल सकते हैं, जैसा आपको इसको टेस्ट चाहिए हो। मुझे इसको सिंपल ही रखना था तो मैंने इसमें नमक, लाल मिर्च और प्याज डाली है। बस चटपट से बनकर तैयार है हमारी टमाटर का टेस्टी सी चटनी। इसको खाइएगा, खिलाइएगा, मज़े लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा। Bye bye.